आज अगर नॉन agri कमोडिटीज की बात की जाए तो नॉन agri कमोडिटीज के अंदर काफी उठापटक का माहौल देखने को मिल रहा है। जहां विदेशी बाजारों में गिरावट देखने को मिल रही है तो वहीं घरेलू बाजार भी लाल निशान के साथ कारोबार करते हुए दिखाई दे रहे हैं। आज हफ्ते के तीसरे कारोबारी दिन सोने और चांदी के अंदर एक बार फिर से गिरावट गहराती हुई नजर आ रही है। सोना अपने ऊपरी स्तरों से 100 अंकों की गिरावट के साथ कारोबार करता दिखाई दे रहा है, जबकि चांदी में 200 अंकों की गिरावट देखने को मिल रही है। यही हाल कुछ basemetals का भी है। basemetals में भी आज ऊपरी स्तरों पर दबाव बना है। basemetal के साथ साथ कच्चे तेल में भी ऊपरी स्तरों पर फिसलन बनती हुई दिखाई दी है। सबसे पहले बात करें सोने और चांदी की तो विदेशी बाजारों में सोना और चांदी अपने ऊपरी स्तरों से लुढ़क चुके हैं। एक बार फिर से सोने के अंदर गिरावट गहराती हुई नजर आ रही है और ऊपरी स्तरों से बाजार जो है नीचे लुढ़कते हुए दिखाई दिए हैं। $1760 के नीचे सोना कारोबार करता दिखाई दे रहा है। अब यहाँ से जो रेंज बनती हुई दिखाई दे रही है वो नीचे में $1740 तक एक बार सोना जाता हुआ दिखाई दे सकता है। सोने के अंदर फिलहाल शॉर्ट टर्म स्ट्रेटेजी सेलिंग की होनी चाहिए। ऊपरी स्तरों पर बिकवाली के ही मौके ढूंढने चाहिए क्योंकि अभी बाजार शॉर्ट टर्म में गिरावट के अंदर है। लेकिन हाँ, आगे त्योहारी सीजन की मांग निकल सकती है। दिवाली के आसपास सोने में वापस से बाउंस बैक आ सकता है। आज इंट्राडे की बात करें तो आज इंट्राडे के अंदर सोने के अंदर हमें लगता है कि एक बार नीचे में 46,400 से लेकर 46,200 का स्तर हो सकता है देखने को मिले। तो वहीं अगर ऊपरी स्तरों की बात करें तो 46,800 से 47,000 इसी रेंज में फिलहाल सोने की ट्रेडिंग होती हुई दिखाई दे सकती है। वहीं अगर बात चांदी की की जाए तो चांदी के अंदर भी आज एक सीमित दायरे में कारोबार संभव है। ऊपरी स्तरों से बिकवाली जो कि नीचे में 60,500 से 60,400 तक लुढ़क सकती है। आज सुबह ही बाजारों के खुलते हमने इसमें 200 अंकों की गिरावट देखी है। अब यहाँ से गिरावट बढ़ सकती है। 60,400 से लेकर 60,200 के स्तर आज इंट्राडे में हो सकता है हमें चांदी के अंदर देखने को मिले। तो आज सोने और चांदी के अंदर ऊपरी स्तरों पर बिकवाली की रणनीति लेकर चला जा सकता है। वहीं अगर बात basemetals की की जाए तो basemetals में भी उठापटक का माहौल है। basemetal भी अपने ऊपरी स्तरों पर लुढ़के हैं, जबकि जिंक में ज्यादा गिरावट नहीं है। लेकिन हाँ, कॉपर एक बार फिर 700 के आसपास जाता हुआ दिखाई दे रहा है। 700 का लेवल तोड़ता है तो वापस से इसमें बिकवाली का प्रेशर देखने को मिल सकता है। वहीं निकल की बात करें तो निकल में बहुत ज्यादा गिरावट नहीं है। निकल अभी भी 1400 पर कारोबार करते हुआ दिखाई दे रहा है। 1400 के लेवल को अभी भी होल्ड किए हुए है। तो ओवरऑल मिला जुला रुझान है। आज बाजारों की शुरुआत हल्के लाल निशान के साथ जरूर हुई है, लेकिन अभी भी इसमें जो तेजी है वो बनती हुई दिखाई दे सकती है। basemetals में फिलहाल निचले स्तर पर खरीदारी की रणनीति होनी चाहिए। कॉपर को छोड़ दें, अगर कॉपर में 700 के लेवल को मेंटेन अगर करता है तो उसमें भी बाय कर सकते हैं। अगर 700 ब्रेक करता है तो फिर नीचे में 690 680 के आसपास जो रेंज मिले तो वहां पर बाइंग बनाई जा सकती है। लेकिन हाल फिलहाल में थोड़ा करेक्शन फर्स्ट हाफ में देखने को मिल सकता है। निकल नीचे में अगर लुढ़कता है तो 1380 के आसपास सपोर्ट ले सकता है। वहीं जिंक की बात करें तो 256 पर सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे सकता है। इसी के साथ अगर crude की बात की जाए तो crude जो कि अपने ऊपरी स्तरों से लुढ़का है, crude के अंदर हमने पिछले कुछ दिनों से देख रहे हैं कि लगातार तेजी के अंदर विदेशी बाजारों में भी $78 के ऊपर फिलहाल अभी भी कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है। $80 के बेहद करीब है। आज हल्के लाल रंग के साथ कारोबार की शुरुआत जरूर होती हुई दिखाई दी है, लेकिन ट्रेंड अभी भी पॉजिटिव बनता हुआ दिखाई दे रहा है। ब्रेंट भी तेजी की तरफ है। दरअसल crude में तेजी ओपेक की बैठक के बाद आई है। ओपेक की बैठक में नवंबर तक 4 लाख बिलियन जो है वो प्रति महीना उत्पादन को बढ़ाने का फैसला लिया गया है। ओपेक की बैठक 4 नवंबर को एक बार फिर से दोबारा होगी। crude में दरअसल जो तेजी बन रही है वो ग्लोबल economy के खुलने से डिमांड बढ़ने के चक्कर में इसके अंदर एक अपसाइड मोमेंटम दिखाई दिया है और अभी माना जा रहा है कि ये कंटिन्यूशन में रह सकता है। उत्पादन और सप्लाई में दिक्कत के चलते फिलहाल तेजी बनी हुई है, तो आगे भी तेजी की ही उम्मीद है। और वहीं दूसरी तरफ बढ़ती कोयले की कीमतें और ठंड से पहले मांग और बढ़ने की संभावना से भी कच्चे तेल में तेजी देखने को मिली है। और आज जो हल्की गिरावट है, इस गिरावट में खरीदारी की ही रणनीति बनाई जा सकती है। लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म में बाजार अगर हम ट्रेडिंग की बात करें तो आज 5860 तक नीचे crude लुढ़क सकता है और वहीं ऊपर में जल्द ही 6000 के पार जाता हुआ दिखाई दे सकता है। फिलहाल crude के लिए शॉर्ट टर्म में आज फर्स्ट हाफ में आप बिकवाली की तरफ रह सकते हैं, लेकिन ट्रेंड अभी भी पॉजिटिव है। निचले स्तरों पर बाइंग करके ही चलना चाहिए। 30 से 40 रुपए की करेक्शन बिकवाली के लिए, लेकिन वहां पर वापस से खरीदारी की रणनीति बनाकर चला जा सकता है। वहीं अगर ओवरऑल नॉन agri कमोडिटीज की बात करें तो नॉन agri कमोडिटीज के अंदर आज इंट्राडे पॉइंट ऑफ व्यू से सोने और चांदी के अंदर आज बिकवाली करके मुनाफा कमाया जा सकता है। शॉर्ट टर्म है, इंट्राडे है और इंट्राडे के बाद अगर जो भी लेवल नीचे में 46,400 200 के मिलते हैं वहां पर वापस से बाउंस बैक एक्सपेक्ट है। तो इसीलिए जो स्ट्रेटेजी बनाए वो इंट्राडे पॉइंट ऑफ व्यू से बिकवाली की आज नॉन agri में, और medium term to long term buying की ही रणनीति होनी चाहिए। हर निचले स्तर पर खरीदारी के मौके ढूंढने चाहिए।